हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Balaji study motion channel पर। और आप सभी लोगों को क्लास ट्वेल्व की मैथमेटिक्स के अंतर्गत डिफरेंशियल इक्वेशन चैप्टर पढ़ाया जा रहा है, यानी अवकल समीकरण चैप्टर पढ़ाया जा रहा है। तो इसके पहले वीडियो में मैंने आप लोगों को किसी अवकल समीकरण की कोटि और घात निकालना बताया है बहुत ही आसान तरीके से, और आप लोगों को अवकल समीकरण की परिभाषा भी बताई गई कि अवकल समीकरण होती क्या है। तो आज हम उसी क्रम में बालाजी प्रकाशन बुक से प्रश्नावली 18.1 के प्रश्नों को सॉल्व करना सीखेंगे। आप पूरे वीडियो को अंत तक देखिएगा, आप लोगों को एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छी तरीके से समझ में आने वाला है। तो चलिए क्लास को अपनी स्टार्ट करते हैं। हमने आपके सामने बालाजी प्रकाशन बुक से प्रश्नावली 18.1 के अंतर्गत क्वेश्चन नंबर एक को नोट किया है। क्वेश्चन नंबर एक में कहा जा रहा है कि निम्न अवकल समीकरणों की कोटि तथा घात ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब आप लोग आराम से ज्ञात कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर कुछ क्वेश्चन हैं जिनको सॉल्व करने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मैंने आप लोगों को सामने जो है सारे क्वेश्चन नोट किए हैं, सारे क्वेश्चनों को यहाँ पर सॉल्व किया जाएगा। देखिए पहले पार्ट में दिया गया है d y plus three x plus cot x into में d x equal to zero. हमें यहाँ पर क्या करना है, इस अवकल समीकरण की कोटि तथा घात जो है लिखनी है, यानी ज्ञात करनी है। यहाँ पर देखिए इस इक्वेशन को हम ऐसे भी ले सकते हैं डी वाई, ठीक है, और इस पूरे जो है पद को उधर ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का थ्री एक्स प्लस का कॉट एक्स और इंटू में डी एक्स। इस डी एक्स को इधर ले आएंगे तो ये आपका हो जाएगा डी वाई अपान में डी एक्स। देखिए ये माइनस का थ्री एक्स इधर आएगा तो प्लस का आपका हो जाएगा थ्री एक्स, और ये माइनस का अंदर से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का कॉट एक्स होगा, और माइनस का कॉट एक्स इधर आएगा तो ये हो जाएगा प्लस का cot x equal to zero. अब आप इस क्वेश्चन को देखकर बता सकते हैं कि इसकी कोटि कितनी होगी। यहाँ पर आप देख सकते हो इस समीकरण का अधिकतम एक बार अवकलन किया गया है, तो इसका जो कोटि होगा यानी ऑर्डर जो होगा वो आपका एक होगा। ठीक है, और अगर हम यहाँ पर घात की बात करें तो इसकी कोटि की जो पावर है यानी डी बाई डी एक्स की पावर जो है वो वन है, तो इसकी घात भी आपकी कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। तो ये इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए इसी क्रम में दूसरे पार्ट को सॉल्व करते हैं। दूसरे पार्ट में यहाँ पर लिखा है d two y upon d x square plus का y d y by d x plus one equal to zero. इस समीकरण में हम देखेंगे अधिकतम डेरिवेटिव कितनी बार किया गया है, यानी अवकलज कितनी बार हुआ है, दो बार हुआ है d two y by d x square. ठीक है, अधिकतम दो बार अवकलज हुआ है तो इसकी जो कोटि होगी वो कितनी होगी आपकी, दो होगी। और यहाँ पर अगर इसकी हम घात की बात करें तो अधिकतम अवकलन दो बार हुआ है, इसकी पावर की अगर बात करें तो इसकी जो पावर होगी वही तो इस अवकल समीकरण की घात होगी, तो इसकी पावर कितनी है आपकी, वन है, तो इसकी घात आपकी हो जाएगी वन। ठीक है, ये आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। चलिए तीसरे क्वेश्चन को देखते हैं। तीसरे क्वेश्चन में दिया है L d two q upon d t square plus R d q q upon d t plus q upon c equal to zero. इस समीकरण में अधिकतम अवकलन कितनी बार किया गया, नहीं अवकलन कितना है अधिकतम दो है, तो इसकी कोट कितनी हो जाएगी, दो। बहुत ही आसान है। यहाँ पर घात की बात करें तो d two q upon d t square की जो घात है वो आपकी एक है, इसलिए इसकी घात जो हो जाएगी वो आपकी एक हो जाएगी। ये आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।
तो आई होप आप लोगों को बात समझ में आ रही होगी यदि आपने इसके पहले वीडियो को देखा है, लेकिन अभी तक आपने अगर इसके पहले की वीडियो को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया जा रहा है, सबसे पहले आप उस वीडियो को जरूर देख लें, अन्यथा ये वीडियो आपको समझ में आने वाला नहीं है, यहाँ के क्वेश्चन भी आपको समझ में आने वाले नहीं है, पूरी तरीके से फिलहाल समझ में नहीं आएंगे, ऐसे थोड़े बहुत तरीके से समझ में आ सकते हैं, ठीक है। तो आप इसके पहले का वीडियो जरूर देख लीजिए। यहाँ पर चौथे पार्ट में देखिए d three y upon d x cube plus का x d two y upon d x square plus का two y d y by d x का होल स्क्वायर प्लस का x y equal to zero. इस समीकरण में अगर हम देखें तो इस अवकल समीकरण में अधिकतम जो अवकलन हुआ है, यानी अवकलज जो है वो आपका कितना है, तीन बार। इस समीकरण में अधिकतम जो अवकलज हुआ आपका कितना है, तीन। तो यहाँ पर जो इसकी कोटि हो जाएगी वो आपकी तीन हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि कोटि ज्ञात करने के लिए हम देखते हैं अधिकतम अवकलज कितना है, अधिकतम अवकलज तीन है। अब इसकी घात देखेंगे, इसकी घात कितनी है, एक है, तो इसकी घात एक लिखेंगे, ना कि यहाँ की घात देख लीजिए कि यहाँ पर दो है, इस समीकरण में अधिकतम घात दो है तो इसकी घात दो हो जाएगी, नहीं, जो कोटि है, ठीक है, उसकी पावर देखना। यहाँ पर हमें d three y upon d x cube यानी उच्चतम अवकलज की हमें जो है कोटि देखना है, तो उच्चतम अवकलज की कोटि यहाँ पर कितनी है, एक है, तो ये इसकी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए पांचवें पार्ट को देखते हैं। पांचवें पार्ट में देखिए यहाँ पर लिखा है d two r upon d theta square equal to करड़ी की घात चार one plus d r upon d theta का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो इस करड़ी को सबसे पहले हमें हटाना होगा। तो इस करड़ी को हटाने के लिए क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले इस करड़ी का मतलब क्या है ये जान लीजिए। देखिए इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, इसको ले सकते हैं वन प्लस डी आर अपान में डी थीटा, इसकी पावर दो है तो इसकी पावर दो लगाइए, इसकी होल पावर जो करड़ी की घात चार, इसका मतलब है ये है कि एक बटे चार, और जब ये एक बटे चार इधर आएगा तो ये आपका हो जाएगा डी टू आर अपान में डी थीटा स्क्वायर, इसकी होल पावर चार, ठीक है। इस एक बटे चार को जब इधर लाएंगे तो ये पावर आपकी पलट जाएगी, यानी चार हो जाएगा, चार बटे एक का मतलब चार हो जाएगा, इक्वल टू इधर आपका हो जाएगा one plus d r upon में डी थीटा, इसका क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। अब आप इस डिफरेंशियल इक्वेशन को देखोगे तो बहुत ही सरलता के साथ कोटि और घात बता सकते हो। इसकी अगर कोट की बात करें तो अधिकतम जो है अवकलज क्या है, दो है, तो इसकी कोटि आपकी हो जाएगी दो। अगर इसकी घात की बात करें तो इस कोट की अधिकतम जो पावर है वो चार है, तो इसकी घात कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। तो ये आपके इस क्वेश्चन का हो जाएगा आंसर। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अभी इस क्वेश्चन नंबर एक के अंतर्गत एक पार्ट और है, चलिए उसको सॉल्व करते हैं, फिर उसकी उसी क्रम में क्वेश्चन नंबर दो को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो या अपनी कॉपी पर नोट कर सकते हो। तो अब आप देख सकते हो कि क्वेश्चन नंबर वन का छठवां पार्ट आपके सामने नोट है। छठवां पार्ट में देखिए क्या लिखा हुआ है, d two y upon d x square की whole power three by two equal to x plus d y by d x की होल पावर आपका वन बाई टू लिखा हुआ है। यहाँ पर आप देखिए तो इसको ऐसे भी ले सकते हो, इसको ले सकते हो डी टू वाई अपान में डी एक्स स्क्वायर, इसको थोड़ा सॉल्व करना पड़ेगा तभी आप इसकी कोटि और घात बता सकते हो।
थ्री इंटू में वन बाई टू लिख सकते हो, इक्वल टू ये आपका हो जाएगा x plus d y upon में डी एक्स की whole power one by two. देखिए वन बाई टू से वन बाई टू पावर आपकी हो जाएगी कैंसिल, तो यहाँ से आपका मिल जाएगा डी टू वाई अपान में डी एक्स स्क्वायर, इसकी पावर कितनी बचेगी, वन बाई टू कैंसिल हो गया तो थ्री बचेगी, इक्वल टू ये आपका हो जाएगा x plus d y by d x. अब आप इस अवकल समीकरण में देखेंगे तो अधिकतम अवकलज की कोटि कितनी है, दो, तो यहाँ पर जो कोटि हो जाएगी इस अवकल समीकरण की वो कितनी हो जाएगी, दो, क्योंकि अधिकतम दो बार इसका अवकलन हुआ तो इसकी कोटि भी कितनी हो जाएगी, दो। अब इसकी अधिक पावर कितनी है, इसकी पावर है आपकी तीन, तो इसकी जो घात हो जाएगी वो आपकी हो जाएगी तीन इस अवकल समीकरण की, ठीक है। तो ये आपके इस क्वेश्चन का हो जाएगा आंसर। चलिए अब हम क्वेश्चन नंबर दो को सॉल्व करते हैं, टाइम को अपने लॉस नहीं करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में दिया गया है कि वक्र के प्रत्येक बिंदु x कामा वाई पर स्पर्शी की प्रवणता भुज तथा कोटि के घनों के योग के तीन गुने के बराबर है, अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पर वक्र दिया गया है, वक्र के प्रत्येक बिंदु, ठीक है, x कामा वाई पर स्पर्शी की प्रवणता, प्रवणता को हम m से लिखते हैं। मान लीजिए यहाँ पर चलिए एक हम जो है जो है एक वक्र खींच लेते हैं, ये आपका एक वक्र है, इस वक्र पर एक बिंदु है आपका x कामा वाई, ठीक है, यहाँ पर एक स्पर्शी रेखा है जिसकी प्रवणता कितनी है आपकी, स्मॉल एम है, ठीक है। अब यहाँ पर जो प्रवणता m होती है ये जो है d y by d x के बराबर होती है, ये आप लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, ठीक है। और m जो होता है वो टेन थीटा के बराबर भी होता है, ठीक है। तो हमें जिसकी आवश्यकता होती है उसके बराबर m को लिख देते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने ये बताया है कि इस x कामा वाई बिंदु पर स्पर्शी रेखा की जो प्रवणता m है वो भुज तथा कोटि के घनों के योग के तीन गुने के बराबर है। इस बिंदु पर देखें तो भुज आपका जो दिया गया है वो आपका दिया गया है कितना, x, और अगर मैं कोटि की बात करूं तो कोटि आपका दिया गया है y। निर्देशांक ज्यामिति चैप्टर क्लास टेंथ में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि निर्देशांक का जो पहला बिंदु होता है यानी जो पहला पॉइंट होता है वो आपका भुज होता है और जो दूसरा बिंदु होता है वो आपका कोटि होता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो प्रश्नानुसार अगर देखें तो प्रश्नानुसार बात ये कही जा रही है कि स्पर्शी रेखा की प्रवणता, प्रवणता को हमने m से लिखा है, m जो है वो भुज और कोटि के घनों के योग के तीन गुने के बराबर है। तो भुज है x, इसका घन करेंगे, कोटि है y, इसका घन करेंगे यानी क्यूब करेंगे, उसके बाद इसका योग करेंगे, योग के तीन गुना इसका तीन गुना करेंगे के बराबर है क्या, ये m प्रवणता बराबर है। बात समझ में आ रही है ना। तो m किसके बराबर होता है, d बाई डी एक्स के, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं d y by d x equal to आपका हो जाएगा थ्री ब्रैकेट के अंदर एक्स क्यूब प्लस का वाई क्यूब। ये आपको अवकल समीकरण प्राप्त हो गई, यही जो हो जाएगी इसकी अवकल समीकरण हो जाएगी, ये आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो आई होप आप लोगों को क्वेश्चन नंबर दो जो है अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब चलिए क्वेश्चन नंबर तीन को सॉल्व करते हैं।
अब आपके सामने हमने इस प्रश्नावली का क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार नोट किया है। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर तीन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर तीन में कहा जा रहा है कि उन सभी सरल रेखाओं जिनकी मूल बिंदु से दूरी एक है के लिए अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, पर ध्यान से समझने की जरूरत है आपको। यहाँ पर मैं मान लेता हूँ, माना सरल रेखा आपकी है y equal to m x plus c, ठीक है। सरल रेखा y equal to m x plus c मान लिया। इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, एम एक्स इस y को उधर ले जाएंगे, माइनस का y प्लस का c इक्वल टू ज़ीरो, या करके आप लिख दीजिए। इसको आप मानिए समीकरण एक। अब इस क्वेश्चन में कहा क्या जा रहा है कि इस सरल रेखा जिसकी मूल बिंदु से जो दूरी है वो एक है। तो सबसे पहले आप लोगों को हम बता दें कि अगर एक रेखा हो और एक बिंदु हो, उसके बीच की दूरी दी हो, ठीक है, तो उसका फार्मूला क्या होता है सबसे पहले ये तो आपको पता होना चाहिए। तो रेखा आपकी यहाँ पर क्या है, रेखा आपकी है m x minus y plus c equal to zero की किस बिंदु से, मूल बिंदु से दूरी। मूल बिंदु को हम जीरो कामा जीरो से लिखते हैं। मूल बिंदु से दूरी कितनी है, एक है, ठीक है। तो दूरी जो होती है उसका फार्मूला होता है डी इक्वल टू मॉड, जो रेखा आपकी होती है ए एक्स वन प्लस का बी वाई वन प्लस का सी अपान में under root a square plus b square. ये सूत्र होता है दूरी का। तो दूरी एक दी गई तो यहाँ पर आप एक लिख दीजिए, ठीक है। मॉड का मतलब ये है कि वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो बिंदु आपका है x one comma y one, ठीक है। ये वैल्यू इसमें हम पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा ए गुणे एक्स वन की वैल्यू आपकी जीरो है प्लस बी गुणे वाई वन की वैल्यू जीरो है प्लस सी अपान में अगर आ जाएं अंडर रूट ए स्क्वायर, तो इस समीकरण के एक्स के आगे वाला गुणांक जो होगा वो ए का मान होगा तुलना करने पर, तो ये आपका हो जाएगा m square plus b square, जो बी होगा वो वाई के आगे वाला गुणांक कितना है यहाँ पर माइनस एक, तो यहाँ पर हम करेंगे माइनस एक का स्क्वायर क्योंकि प्लस बी स्क्वायर है। चलिए ठीक है, इसको आगे सॉल्व करते हैं। वन इक्वल टू आपका हो जाएगा ए का गुणा जीरो से हो गया जीरो हो जाएगा, बी का गुणा जीरो से होगा जीरो हो जाएगा, ये आपका बचेगा सी अपान में अंडर रूट एम स्क्वायर और प्लस माइनस वन का स्क्वायर करेंगे वन, ठीक है। यहाँ से अगर हम देखें तो कैंची गुणा करेंगे ऐसे, वन का गुणा इससे करेंगे, सी का गुणा वन से करेंगे, तो सी इक्वल टू आपको मिल जाएगा under root m square plus one. इतनी बात समझ में आ गई होगी आप सभी को। अब क्या करेंगे, इस सी का मान समीकरण में पुट करेंगे तब तो ये समीकरण आपकी बन जाएगी m x minus y plus c के स्थान पर पुट करेंगे under root m square plus का वन इक्वल टू ज़ीरो। इसको हम मान लेंगे समीकरण नंबर दो।
इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई। अब चलिए देखते हैं, यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस समीकरण का अवकलन कर देंगे x के सापेक्ष। क्यों करेंगे, क्योंकि हमें अवकलज की जरूरत है ना, अवकल समीकरण में अवकलज होना चाहिए, वो चाहे एक बार हो चाहे दो बार हो। तो हम एक बार क्या करेंगे, इसका हम अवकलन करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपका जो अचर है वो आपका एक है, इसलिए एक बार अवकलन करेंगे हमें अवकल समीकरण मिल जाएगी। तो यहाँ पर x के सापेक्ष अवकलन करेंगे, लिखेंगे x के सापेक्ष अवकलन करने पर क्या करेंगे, अवकलन करने पर, तो अवकलन करेंगे तो ये जाएगा m, x का x के सापेक्ष अवकलन होता है वन माइनस वाई का x के सापेक्ष हो जाएगा d y by d x. और देखिए under root m square plus one, ये अचर पद है, अचर पद का अवकलन कितना होता है, शून्य हो जाए, इक्वल टू शून्य, ठीक है। तो यहाँ से देखें तो m इस डी बाई डी एक्स को उधर ले जाएंगे तो ये प्लस का हो जाएगा d y by d x, यानी m की वैल्यू जो है वो डी बाई डी एक्स के बराबर है। तो इस m का मान क्या करेंगे, इस समीकरण दो में पुट कर देंगे। तो चलिए देखते हैं हमें क्या मिलेगा, मैं आपके सामने दूसरे पेज पर बता रहा हूँ। देखिए ये आपका हो जाएगा m का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है। तो समीकरण दो है आपकी, यहाँ पर आप देखिएगा m x minus y plus under root m square plus one equal to zero. इस समीकरण में m के स्थान पर हमें पुट करना है d बाई डी एक्स, क्योंकि m बराबर आया है d बाई डी एक्स। तो ठीक है, लिखोगे m, m के स्थान पर d y by d x into में x minus y plus under root, यहाँ पर m के स्थान पर पुट करोगे d y by d x का होल स्क्वायर, क्योंकि m स्क्वायर था, प्लस वन इक्वल टू कितना हो जाएगा जीरो। यहाँ पर आपका हो जाएगा x d y by d x minus का वाई, इस पूरे पद को उधर ले जाओगे तो ये आपका माइनस का हो जाएगा, माइनस का minus under root d y by d x का whole square plus one. Under root हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का स्क्वायर हम कर देंगे। तो दोनों पक्षों का स्क्वायर करने पर ये आपका हो जाएगा x d y by d x minus का वाई, इसका स्क्वायर कर देंगे और इधर इसका स्क्वायर करेंगे तो माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाता है और अंडर रूट आपका हट जाएगा स्क्वायर करने पर, तो ये आपका हो जाएगा d y by d x इसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और प्लस का वन, अंडर रूट आपका हट जाएगा। अब ये जो आपको समीकरण प्राप्त हुई है, ठीक है, यही क्या है, इसकी अवकल समीकरण है। तो यहाँ पर हमने एक सरल रेखा मानी थी y equal to m x plus c, ठीक है, जिसकी मूल बिंदु से दूरी इन्होंने एक दे रखी थी। तो हमने क्या किया, पहले फार्मूला लगाया कि एक रेखा की मूल बिंदु से जो दूरी होती है डी इक्वल टू सूत्र होता है ये वाला। तो यहाँ से सी की वैल्यू मिल गई, सी की वैल्यू को हमने इस समीकरण में पुट किया, ठीक है, तो यहाँ से ये इक्वेशन आपको m के पदों में मिल गई। अब m का मान निकालने के लिए हमने क्या किया है, इस समीकरण का x के सापेक्ष अवकलन किया, तो यहाँ से m का मान d बाई डी एक्स मिल गया। इस m के मान को हमने क्या किया है, इस समीकरण दो में पुट कर दिया है। फिर हमें जो इक्वेशन मिली है ये आपके लिए क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर, यही अवकल समीकरण हो जाएगी इस रेखा की, ठीक है।
तो इस प्रकार आप लोगों ने क्वेश्चन नंबर तीन को भी अच्छी तरीके से समझ लिया होगा। अब चलिए हम क्वेश्चन नंबर चार को सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो क्वेश्चन नंबर चार में एक बताया जा रहा है कि उन वृत्तों का अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए जो y अक्ष को मूल बिंदु पर स्पर्श करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपके सामने अक्ष बना रहा हूँ, एक्स अक्ष और वाई अक्ष, ठीक है। तो हमें क्या करना, उन वृत्तों का अवकल समीकरण ज्ञात करना है। एक वृत्त हम मान लेते हैं जो वाई अक्ष को मूल बिंदु पर स्पर्श करता है, ये आपका एक वृत्त है जो इस वाई अक्ष को, ये वाई अक्ष ये एक्स अक्ष है, को मूल बिंदु यानी जीरो कामा जीरो पर स्पर्श करता है। मैं मान लेता हूं कि इस वृत्त का जो केंद्र है वो ए है, ठीक है। अगर इस केंद्र से मूल बिंदु तक की दूरी को मैं ए मान लूं तो इसका जो केंद्र के निर्देशांक हो जाएंगे वो हो जाएंगे ए कामा जीरो, क्योंकि पहले एक्स अक्ष पर चली गई दूरी, फिर वाई अक्ष पर कुछ नहीं चली गई, तो ए कामा जीरो इस केंद्र के निर्देशांक हो जाएंगे इसके। देखिए मैं आप लोगों को बता दूं, आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि अगर वृत्त का केंद्र एच कामा के हो और उसकी त्रिज्या आर हो तो जो वृत्त का समीकरण होता है वो आपका होता है x minus एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर इक्वल टू त्रिज्या यानी आर का स्क्वायर। ये समीकरण आप लोगों ने पढ़ रखी है कि ये वृत्त का क्या होता है, समीकरण होता है जब केंद्र एच कामा के हो और त्रिज्या आर हो। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, केंद्र आपका ए कामा जीरो है और आपकी जो त्रिज्या है वो आपकी ए है। तो जो वृत्त का समीकरण हो जाएगा, यहाँ पर लिखेंगे वृत्त का समीकरण, वृत्त का समीकरण हो जाएगा x माइनस, देखिए h के स्थान पर a है तो a का whole square plus y minus k का स्क्वायर, k के स्थान पर जीरो तो जीरो का स्क्वायर इक्वल टू त्रिज्या का स्क्वायर, त्रिज्या कितनी है ए, तो ए का स्क्वायर कर देंगे। तो यहाँ से हमें मिल जाएगा x square plus a square minus का two a x, x minus a का होल स्क्वायर खोल देंगे तो ये मिल जाएगा x square plus a square minus का two a x plus y minus zero का स्क्वायर खोलेंगे तो ये हो जाएगा y square equal to a square. ये ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ये आपको मिल जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर पहले लिख लीजिए, उसके बाद माइनस का two a x equal to zero. इसको आप मान लीजिए समीकरण नंबर एक। अब इस समीकरण को हमें अवकल समीकरण बनाना है, ठीक है। तो अवकल समीकरण के लिए हमें अवकलज की जरूरत पड़ेगी। यहाँ पर देखिए तो अचर पद एक है, इसको हमें क्या करना है, हटाना। तो हटाने के लिए क्या करेंगे, इस समीकरण का हम x के सापेक्ष अवकलन कर देंगे। लिखेंगे x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, क्या करने पर भाई, अवकलन करने पर x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो ये आपका हो जाएगा टू एक्स प्लस का वाई स्क्वायर का करेंगे तो टू वाई, वाई का अगेन करेंगे एक्स के सापेक्ष तो d y by d x और माइनस का टू ए, एक्स का एक्स के सापेक्ष अवकलन वन होता है तो इंटू में वन लिख देंगे इक्वल टू जीरो। यहाँ से देखें अगर तो हमें ए की वैल्यू मिल जाएगी एक्स प्लस वाई और इंटू में d y by d x. अब दो कॉमन ले लोगे, उधर जीरो के बटे में ट्रांसफर कर दोगे तो ये आपका हो जाएगा x plus y d by d x minus का a equal to zero minus के ए को उधर ले जाओगे तो ए इक्वल टू आपको मिल जाएगा x plus y d y by d x, ठीक है। इस ए के मान को आप समीकरण एक में पुट कर दीजिए तो आपको जो इक्वेशन मिलेगी वो क्या हो जाएगी, इस वृत्त का अवकल समीकरण हो जाएगी। तो चलिए मैं आप लोगों को अगले पेज पर बताऊंगा क्योंकि हमारे पास प्लेस कम है यहाँ पर। तो चलिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ समीकरण आपकी क्या दी गई है, x square plus y square minus का टू ए एक्स। तो यहाँ पर लिख लेंगे एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का two a x equal to zero. यहाँ पर ए का मान कितना आया है, x plus y d y by d x रखने पर, क्या करने पर भाई, रखने पर। तो इस समीकरण में रखेंगे। चलिए देखिए ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर माइनस का टू, ठीक है, ए के स्थान पर वैल्यू पुट करेंगे हम x plus y d y by d x और इंटू में एक्स है इक्वल टू जीरो हो जाएगा। ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे तो टू एक्स और एक्स का मल्टीप्लाई हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का माइनस टू एक्स और वाई का मल्टीप्लाई हो जाएगा माइनस का टू एक्स वाई और इंटू में d y by d x equal to zero, ठीक है। देखिए एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा माइनस का एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर आपका पहले से लिखा है प्लस का वो लिख दीजिए और माइनस का two x y d y by d x और इक्वल टू में कितना हो जाएगा जीरो। इसको आप लिख सकते हो वाई स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर, इसको उधर ले जाओगे तो ये आपका हो जाएगा प्लस का two x y d y by d x. ये जो समीकरण आपको प्राप्त हुई है ये इस वृत्त का क्या हो जाएगी, अवकल समीकरण, और यही आपकी इस क्वेश्चन का हो जाएगा आंसर। तो इस प्रकार आप लोगों ने क्वेश्चन नंबर चार को भी अच्छी तरीके से समझ लिया होगा, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो अगर आपको लेना है तो। फिर मैं आप लोगों को क्वेश्चन नंबर जो है पाँच सॉल्व कराता हूँ, ठीक है। अब इस प्रश्नावली का हमने आपके सामने क्वेश्चन नंबर पाँच नोट किया है। क्वेश्चन नंबर पाँच में बताया जा रहा है कि उन सभी परवलयों का अवकल समीकरण ज्ञात कीजिए जिनका शीर्ष मूल बिंदु तथा नाभियां वाई अक्ष पर स्थित हैं। तो यहाँ पर देखिए कौन कौन से परवलय हो सकते हैं। आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ में जो है परवलय पढ़े हैं। तो यहाँ पर दो परवलय हो सकते हैं जिनका शीर्ष मूल बिंदु पर हो। तो एक परवलय आपका ये हो सकता है, शीर्ष आपका मूल बिंदु पर है यानी जीरो कामा जीरो पर है, और नाभियां जो है वाई अक्ष पर है, वाई अक्ष की धनात्मक दिशा में। और एक परवलय आपका ये हो सकता है जिसका शीर्ष आपका मूल बिंदु पर है और नाभि जो है वो वाई अक्ष पर है, यानी वाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में है। तो दो परवलय आपके बन सकते हैं, यानी दो स्थितियां बन सकती हैं। इस परवलय का समीकरण आप सभी लोग जानते हो, ये वाई अक्ष की धनात्मक दिशा में बन रहा है तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू आपका हो जाएगा फोर ए वाई इस परवलय का समीकरण, और इस परवलय का समीकरण हो जाएगा आपका x square equal to minus का फोर ए वाई। क्यों? क्योंकि ये वाई अक्ष की ऋणात्मक दिशा में बन रहा है। तो ये दोनों समीकरण होते हैं इन दोनों परवलय के। ये बात तो आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ी है, अगर नहीं पढ़ी है तो आप देख लीजिएगा क्लास इलेवेंथ की किताब खोलकर, उसमें परवलय की ये चार इक्वेशन है, ये आपकी वाई एच वाली है, एक्स एच वाली यहाँ पर नहीं बात की गई है क्योंकि यहाँ पर नाभियाँ वाई एच पर स्थित हैं। तो ये आपका दोनों कंडीशन हो जाएंगी। अब यहाँ पर देखिए बात क्या करें, बात ये कही जा रही है कि इन परवलयों का हमें अवकल समीकरण फाइंड करना है जिनका शीर्ष मूल बिंदु तथा नाभियां वाई अक्ष पर। तो दो स्थितियां हैं, इन दोनों स्थितियों से हम एक कॉमन स्थिति बनाएंगे, ठीक है। कॉमन स्थिति क्या बनाएंगे, कॉमन स्थिति ये बनाएंगे x square equal to ए वाई। अगर देखें तो दोनों समीकरण इस रूप की लिखी हुई हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें जहाँ जो हमने कैपिटल ए माना है वो प्लस माइनस फोर ए के बराबर है। देखिए यहाँ पर प्लस का फोर ए है, यहाँ पर माइनस का फोर ए है, ठीक है। तो हमने इन दोनों समीकरणों से एक कॉमन समीकरण बनाई है x square equal to a y, जो दोनों के लिए मान्य है, ठीक है, जहाँ पर ए की value plus minus four a है। अब हमें क्या करना है, इसका अवकल समीकरण प्राप्त करना है। तो अवकल समीकरण प्राप्त करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस अचर वेरिएबल ए को हटाएंगे। देखिए यहाँ पर ए भी आपका अचर ही है और यहाँ पर फोर ए भी आपका अचर है, इसलिए हमने यहाँ पर मान लिया है। तो अचर वेरिएबल को हटाने के लिए हम क्या करेंगे, इसका एक्स के सापेक्ष अवकलन करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, क्या करने पर भाई, अवकलन करने पर। तो x के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो एक्स स्क्वायर का अवकलन हो जाएगा टू एक्स, ए अचर पद बाहर हो जाएगा, y का d y by d x हो जाएगा। यहाँ से a का मान निकालेंगे तो हमें मिल जाएगा टू एक्स अपान में डी वाई अपान में डी एक्स। इस a का मान हम इस समीकरण एक में रख देंगे, इसको समीकरण एक मान लीजिए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे a का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण एक थी आपकी x square equal to a into में वाई, तो x square equal to a, a का मान आया है टू एक्स अपान में d y upon d x और इंटू में वाई, ये ए का मान था इतना, हमने ये पुट कर दिया यहाँ पर, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर देखें तो ये एक्स से एक एक्स आपका कैंसिल हो जाएगा, तो आपको मिलेगा क्या, आपको मिलेगा x equal to two upon में d y by d x और इंटू में वाई। इसका मल्टीप्लाई एक्स से हो जाएगा तो ये आपका हो जाएगा एक्स, ऐसे लिखो चाहे वैसे लिखो एक्स है ना, x d y by d x equal to आपका हो जाएगा टू वाई। अब ये जो आपको समीकरण प्राप्त हुई है, ये अवकल समीकरण आपकी उस परवलयों का समीकरण होगी जिनका शीर्ष मूल बिंदु पर तथा नाभियां वाई अक्ष पर स्थित हैं। तो ये अवकल समीकरण हो जाएगी उभयनिष्ठ। तो क्वेश्चन नंबर पाँच भी आप लोगों को अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा, ऐसी मैं आशा करता हूँ, और वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, और इसी प्रकार आप हमें मोटिवेट करते रहें। वीडियो को लाइक करते रहोगे, जितना आप वीडियो को लाइक करोगे और अपने दोस्तों को शेयर करोगे उतना ही हमें मोटिवेट होते रहेंगे और आप लोगों के लिए इसी तरीके से वीडियो बनाते रहेंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में इस प्रश्नावली के आगे के क्वेश्चनों के साथ। जय हिंद, जय भारत।